हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel future online classes में। आज हम इस वीडियो में एसीपी के बारे में जानेंगे कि एसीपी क्या होता है और आप एसीपी में कैसे जो है आप पढ़ाएंगे। तो एसीपी का अर्थ जो होता है वह होता है स्कूल एक्सपीरियंस प्रोग्राम। जब आप सेकेंड ईयर में जाते हैं, जब आपका फाइनल ईयर होता है, तो उसमें जो है एक मंथ के लिए आपको एसीपी के लिए भेजा जाता है दूसरे स्कूल में। आपको वहाँ जाकर आपको पढ़ाना होता है बच्चों को। तो उसमें आपको वही देखा जाता है कि आप जो है उस स्कूल में जाकर कैसे आप पढ़ा रहे हैं, आपका अवलोकन करते हैं वहाँ पर बच्चे, जो बच्चे होते हैं और साथ में टीचर भी आपको करते हैं। तो आप जो है एसीपी में कैसे पढ़ाएंगे कि आपका जो हंड्रेड मार्क्स होता है वो अच्छे से आए और आपका जो एसीपी हो वो अच्छा जाए। तो मैं आपको बता दूं कि जो फर्स्ट ईयर वाले हैं वो सेकेंड ईयर वाले हैं, दोनों का जो है एसीपी एक एक महीना का होता है, लेकिन फर्स्ट ईयर वाले सिर्फ अवलोकन करते हैं और सेकेंड ईयर वाले जो है वो बच्चों को पढ़ाते हैं अपने कक्षा अनुसार। तो मैं आपको बता दूं कहीं कहीं जो होता है फर्स्ट ईयर वाले को भी जो है अवलोकन के साथ साथ एसीपी देने के लिए बोला जाता है, मतलब स्कूल एक्सपीरियंस प्रोग्राम कि आपने जिस स्कूल में गया उस स्कूल में आपने कैसे बच्चों को पढ़ाया, क्या-क्या पढ़ाया और कैसे पढ़ाया। तो मैं आपको इसी वीडियो में बताने वाला हूं कि आप जब भी, जब भी, आप जब भी जो है एसीपी के लिए जाएं किसी स्कूल में, तो आप सबसे पहले घबराए नहीं, घबराए नहीं, आप धैर्य रखें और आराम से पढ़ाएं जो आपने कंटेंट तैयार किया है पढ़ाने के लिए बच्चों को। और आप जो है कैसे कक्षा में जाएंगे, कैसे पढ़ाएंगे, मैंने स्टेप वाइज आपको लिखा है। अगर इस रूल को फॉलो करते हैं, इस रूल को अगर फॉलो करेंगे तो मैं आपको बताता हूं कि आपका एसीपी जो है काफ़ी बेहतर जाएगा। जैसे मैंने आपको यहाँ नोट्स बाय लिखकर तैयार किया है और इस, यह एक्सपीरियंस के साथ बोल रहा हूँ। सबसे पहले जो है जब आप जिस स्कूल में जाते हैं पढ़ाने एसीपी के लिए, तो वहाँ जब आप क्लास में इंटर करेंगे तो आप सही तरीके से इंटर करें। सबसे पहला मुद्दा यह होता है कि आप सही तरीके से इंटर करें। सेकंड आपका होता है कि आपकी वेशभूषा, मतलब आपकी जो पोशाक होती है वह शिक्षण कार्य के अनुसार होनी चाहिए। आप किसी कक्षा में पढ़ाने जा रहे हैं तो आपकी अगर वेशभूषा किसी अन्य कार्य के अनुसार हो तो वो सही नहीं है। इसीलिए जो है आप जब भी एसीपी में जाए तो आपकी शिक्षण कार्य के अनुसार ही ड्रेस पहनकर जाए, मतलब वेशभूषा। थर्ड पॉइंट है कि जब आप क्लास में इंटर करते हैं तो जाकर जो है आपको डायरेक्ट मतलब बोर्ड पर नहीं जाना है, बोर्ड पर कार्य नहीं करना है। सबसे पहले बच्चों के साथ जो है इंटरेक्शन करना है, मतलब पाठ्य आरंभ शुरू करने से पहले पूर्व ज्ञान परीक्षण। आप जिस सब्जेक्ट को, जिस विषय को पढ़ाने गए हुए हैं, जिस टॉपिक को पढ़ाने जा रहे हैं कक्षा में, उससे रिलेटेड जो है बच्चों से पूर्व ज्ञान की परीक्षण करेंगे कि उस टॉपिक के बारे में बच्चों को पहले से कुछ पता है या नहीं है। तो आप जो है उससे कुछ क्वेश्चन पूछेंगे।
जैसे पूर्व, मैंने यहाँ आपको नोट्स में डाला है कि पूर्व ज्ञान का मतलब होता है कि आप जिस टॉपिक को पढ़ाने जा रहे हैं उसके बारे में बच्चों को पहले से कुछ पता है या नहीं है, उसे जांचना या जांचे। जब आप कक्षा में जाएंगे तो डायरेक्ट आपको बोर्ड पर नहीं जाना है, आपको जाकर जिस टॉपिक से रिलेटेड आपको पढ़ाना है उस टॉपिक से रिलेटेड जो है आपको बच्चों के सामने पूर्व ज्ञान परीक्षण करना है, मतलब उससे रिलेटेड कुछ पूछना है क्वेश्चन, ताकि इससे पता चले कि बच्चों को इसके बारे में पहले से कुछ जानकारी है या नहीं है। उसके बाद जो है आपको फोर्थ नंबर में जो है प्रवस्थान मतलब प्रस्तावना या प्रश्न, मतलब पूर्व ज्ञान से रिलेटेड पूछेंगे, उसी को बोलते हैं प्रश्न पूछेंगे। जो आप पूर्व ज्ञान की परीक्षण करेंगे तो उससे रिलेटेड कुछ प्रश्न पूछेंगे। फिर फिफ्थ नंबर है कि पाठ्य की घोषणा, आपको अब जिस सब्जेक्ट पढ़ाना है, क्या पढ़ाना है, उसकी घोषणा करेंगे, बोलकर, लिखकर नहीं, बोलकर घोषणा करेंगे। उसके बाद जो है जब आप बोलकर घोषणा कर दें कि हाँ बच्चों आज मैं यह चैप्टर पढ़ाने वाला हूँ, तब जो है उसके बाद आप चौक का इस्तेमाल कर कर श्यामपट्ट कार्य करेंगे। श्यामपट्ट कार्य का मतलब होता है कि बोर्ड पर जो है कुछ लिखेंगे, जैसे दिनांक, पाठ्य का नाम, विषय वस्तु इत्यादि। यह आपका छठा पॉइंट है। सेवन पॉइंट है, उसके बाद जब आप श्यामपट्ट पर लिख लेंगे तब क्या करेंगे कि जिस टॉपिक को आपको पढ़ाना है उसी से, उसे आप पूरी तरह से एक्सप्लेन करेंगे, साथ ही साथ जो है टीएलएम के माध्यम से बच्चों को समझाएंगे। पहले आपने श्यामपट्ट पर कार्य किया, उसके बाद आप डायरेक्ट जो है टॉपिक पर नहीं आएंगे, बात करते करते जो है धीरे धीरे टॉपिक पर आएंगे और उसे जो है पूरी अच्छी तरह से एक्सप्लेन करेंगे और साथ ही साथ जो है टीएलएम का माध्यम से, टीएलएम का अर्थ होता है teacher learning material. Teacher learning material जो होता है कुछ आकर्षण चीज़ होता है, जैसे चित्र होता है, खिलौना होता है, पोयम होता है इत्यादि आते हैं इसमें। तो आप जो है टॉपिक को पूरी तरह से एक्सप्लेन करेंगे और साथ ही साथ जो है टीएलएम के माध्यम से जो है बच्चों को समझाएंगे। तो टीएलएम का अर्थ होता है टीचर, टीचर लर्निंग मटेरियल। फिर आपका अगला पॉइंट है, आप उसके टीएलएम का यूज करने के बाद जो है फिर आप जिस टॉपिक को पढ़ाए हैं उससे रिलेटेड आप कुछ क्वेश्चन पूछेंगे बच्चों से, ताकि पता चले कि आप जो पढ़ाया वह बच्चा को कितना समझ में आया। जब आप अपने टॉपिक को पूरी तरह से एक्सप्लेन कर देंगे कक्षा में तो उससे रिलेटेड जो है आपको प्रश्न पूछना है और डाउट भी पूछना है बच्चों से, ताकि इससे पता चले कि आपने जो पढ़ाया बच्चों को कितना समझ में आया। तो यह आपका आठवां पॉइंट है। उसके बाद आप क्या करेंगे कि फिर आप अपनी विषय वस्तु मतलब टॉपिक को जो है समराइज करेंगे, मतलब आपने जिस कक्षा में जो चीज़ अभी पढ़ाया उसे जो है फिर शॉर्ट फॉर्म में मतलब समरी के तौर पर आप उसे फिर से रिकैप करेंगे, मतलब फिर से दोहराएंगे, ताकि बच्चों को जो भूल चुके हैं, जो जो मतलब नहीं याद हो उन्हें फिर से याद हो जाए। फिर आप लास्ट में क्या करेंगे कि अपने टॉपिक से रिलेटेड जो है वर्ग कार्य करवाएंगे। वर्ग कार्य करवाने का अर्थ यही होता है कि आप क्वेश्चन पूछे, कुछ बोर्ड पर कार्य करवाएं बच्चों से, नहीं तो आप क्या करेंगे गृह कार्य देंगे। तो यह आपका अगला पॉइंट था। गृह कार्य जो है मतलब दस नंबर में है कि अपने जो आपका टॉपिक है उसे समराइज कर देंगे। उसके बाद जो है अतः में जो है टॉपिक से रिलेटेड जो है वर्ग का मतलब वर्ग कार्य होता है, मतलब कक्षा में कुछ बच्चों से करवाएंगे, नहीं तो आप गृह कार्य दे देंगे और वहाँ से आप धन्यवाद बोल सकते हैं। तो यह जो है आपका SEP मतलब देने का सही तरीका है। अगर इससे इस पॉइंट के अनुसार अगर आप किसी भी टॉपिक को पढ़ाते हैं तो आपके SEP में जो जो भी टीचर होंगे जो आपको अवलोकन करेंगे, चाहे जो भी बच्चे आपको अवलोकन करेंगे वो अच्छा मानेंगे, क्योंकि आपने हर पॉइंट को इंटर करते हुए आपने अपने टॉपिक को पढ़ाया और बच्चों को मन लगेगा। और आपका जो हंड्रेड मार्क्स है, दावा के साथ कहता हूँ कि एटी नाइन्टी तो आना ही आना है अगर टीचर अच्छे रहें और अगर आपने अच्छा से एक्सप्लेन किया आपने टॉपिक को तो। तो यह आपका दस पॉइंट था जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट था SEP से, स्कूल एक्सपीरियंस प्रोग्राम से, जो कि आपको डीएलएड के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो आशा करता हूं कि यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो आप हमारे चैनल को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे। Thank you for watching this video. Please like, share and subscribe my channel. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you.